Hello everyone, welcome to the Defenders YouTube channel. So आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इंग्लिश के एरर बेस्ड क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस आपके जो टेंस वाला टॉपिक होता है इंग्लिश में वहाँ से लिए गए हैं। यानी कि जो एरर बेस्ड क्वेश्चन होंगे इस पूरी वीडियो में वो टेंस से रिलेटेड होंगे, यानी कि जितने भी रूल्स टेंस में इम्पोर्टेंट हैं जो कि आपके एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं, उन सभी टेंस के जो इम्पोर्टेंट रूल्स हैं उन सभी को बेस मानकर मैंने एम सी क्यूज़ तैयार किए हैं, क्वेश्चंस बनाए हैं। तो बेसिकली उन क्वेश्चंस के थ्रू मैं आपका जो टेंस में इम्पोर्टेंट रूल्स हैं उनको भी बताता चलूँगा, जहाँ से मोस्टली क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी अगर आप DSEU का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, और सिर्फ DSEU के एग्ज़ाम के लिए ही नहीं, अगर आप कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो ESIC का जो अभी एमटीएस का मेंस एग्ज़ाम होने वाला है, चाहे आप उसकी तैयारी कर रहे हैं, या फिर इसके अलावा अगर आप SSC के जो एमटीएस है या जो फेज़ 10 के अभी, अ, जो आपके फॉर्म्स निकले हैं, अगर आप उसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है वीडियो। ठीक है, तो एक एक करके हम इसी तरह से इंग्लिश के, अ, एक एक लेक्चर के थ्रू जितने भी इंग्लिश के टॉपिक्स हैं उन सभी को कवर करेंगे एरर बेस्ड क्वेश्चंस के, अ, तहत। ठीक है, जैसे आज टेंस पर बेस्ड एरर बेस्ड क्वेश्चंस हैं, उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक में, अ, नेक्स्ट वीडियो में हम कोई और टॉपिक लेकर, जैसे नाउन्स हो गए, प्रोनाउंस हो गए, सो उन सब के टॉपिक्स को एक एक करके एरर बेस्ड क्वेश्चन के थ्रू, अ, कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। और सिर्फ वही, अ, जो रूल्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आपके एग्ज़ाम्स में हर बार पूछे जाते हैं, उन्हीं रूल्स को लेकर मैं वीडियोस बनाऊंगा, जिससे कि आपके वो सारे रूल्स क्लियर हो सके और आप एग्ज़ाम में इंग्लिश के पेपर में एटलीस्ट जो एरर बेस्ड क्वेश्चन है उनको गलत ना करें। ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो वो आप telegram से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है, तो वहाँ से जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं telegram को। सो आज की वीडियो होगी, अ, इंग्लिश के एरर बेस्ड क्वेश्चन जो कि टेंस पर होंगे, तो उसको स्टार्ट करते हैं और अपना पहले क्वेश्चन को देखते हैं क्या पूछा गया है इसमें। सो, सबसे पहला क्वेश्चन है, इसमें हमें बोला गया है, अ, I have not seen, I have not seen him since twenty years and so I can not say with certainty whether he is alive और डेड। सो इसमें एरर बताना है आपको कौन से पार्ट में एरर है। तो पहले इसका हिंदी मीनिंग समझ लेते हैं। बेसिकली ये कहना चाह रहा है कि <clears throat> मैंने उसको 20 सालों से नहीं देखा है, तो मैं, अ, सर्टेनिटी यानी कि निश्चितता के साथ नहीं कह सकता कि वह ज़िंदा है या मर चुका है। तो ये इसमें बोला गया है टेंस में। अब हमें पहचानना है कि यहाँ पर एरर कौन से पार्ट में है। तो देखिए जो इसमें एरर है वो है आपका पार्ट नंबर ए में, ठीक है। पहला पार्ट जो है इसी में एरर है। अब एरर क्या है, तो देखिए इसमें बोला है I have not seen him since twenty years, तो यहाँ पर सिंस का यूज़ किया गया है ना, सिंस, ओके। तो देखिए बेसिकली जो सिंस होता है ना, सिंस यूज़ किया जाता है आपका किसी पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, ठीक है, पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, पॉइंट ऑफ टाइम को डिनोट करने के लिए सिंस का यूज़ किया जाता है। यानी कि जहाँ कहीं भी आपको किसी पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम का जिक्र किया गया हो वहाँ पर आप सिंस का यूज़ करते हैं, जबकि जहाँ पर आपको एक टाइम इंटरवल दिया हो, एक ड्यूरेशन दी हो, वहाँ पर आप यूज़ करते हैं किसका, फोर का। तो फोर कहाँ पर यूज़ होता है, फोर यूज़ होता है टाइम ड्यूरेशन के लिए, टाइम ड्यूरेशन, ठीक है, जिसमें हमें एग्जैक्ट टाइम पता नहीं होता, ठीक है, एक ड्यूरेशन होती है टाइम की। जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए आपको बोलता हूँ, जैसे सिंस का यूज़ किया जाता है, सिंस आप कह सकते हैं मॉर्निंग, एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम है ये, ठीक है, मॉर्निंग यानी कि सुबह से, सिंस मंडे यानी कि मंडे से, है ना, सिंस आप कोई भी साल लिख सकते हैं 1947। तो ये, ये सारी चीज़ें क्या है ना, ये एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम है, since January, since February, since, uh, six P M, तो कुछ भी आप बोल सकते हैं, एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम को डिनोट करता है। लेकिन जहाँ पर फोर का यूज़ होता है तो फोर कहाँ पर यूज़ करते हैं आप, फोर का यूज़ होता है बेसिकली टाइम ड्यूरेशन के लिए, जैसे फॉर टू इयर्स, ठीक है, फॉर टू इयर्स, फॉर आप कह सकते हैं जैसे फॉर फिफ्टी मिनट्स। इसमें क्या होता है, इसमें एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम नहीं दिया होता, बल्कि एक टाइम ड्यूरेशन दी होती है, तो उसमें हम यूज़ करते हैं किसका, फोर का, और जो पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम होता है उसका यूज़ करते हैं हम सिंस के लिए, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, यहाँ से आपको आ, कई क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। तो यही चीज़ मैं इस क्वेश्चन के थ्रू समझाना चाह रहा था। तो यहाँ पर हमने अपना रूल भी कवर कर लिया सिंस और फोर का। तो जब कभी भी आपको प्रेजेंट परफेक्ट या फिर पास्ट परफेक्ट टेंस दिए हों तो उसमें जनरली फोर और सिंस का यूज़ किया जाता है। तो इसमें जो क-, अ, अपना, अ, जो एरर वाला पार्ट है वो है ऑप्शन नंबर ए। यहाँ जो सिंस है इस सिंस की जगह आना चाहिए था फोर। फोर क्यों आना चाहिए था, क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पर लिखा है ट्वेंटी ईयर्स, एक टाइम पीरियड दिया हुआ है, ना कि पॉइंट ऑफ टाइम, ठीक है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा।
हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। इसमें हमसे बोला गया है by the time we got our tickets and entered the cinema theatre the show was already begun. तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा बार पूछा गया है एग्ज़ाम्स के अंदर। तो ये डॉक्टर पेशेंट वाला रूल भी इसको कई जगह पर बोल दिया जाता है, ठीक है, डॉक्टर पेशेंट रूल, यानी कि डॉक्टर के आने से पहले ही पेशेंट की डेथ हो चुकी थी। तो ये इस रूल का मतलब क्या है ना, देखिए जब कभी भी पास्ट में कोई भी दो एक्टिविटीज़ हो रही हैं, कोई भी दो कार्य किए जा रहे हैं पास्ट में, तो जो पास्ट में दो कार्य किए जा रहे हैं, एक्टिविटीज़ की जा रही है, तो जो पहली एक्टिविटी है ना, जो पहले हुई है, उसके साथ आप यूज़ करते हैं किसका, हेड थर्ड फॉर्म का, हेड प्लस we three का, ठीक है। और जो आपकी सेकंड एक्टिविटी होती है, ठीक, जो पहली एक्टिविटी के बाद होती है, उसमें आप जनरली यूज़ कर लेते हैं किसका, सिंपल पास्ट का, सिंपल पास्ट। तो इस पर बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, तो उसी पर इसी पर बेस्ड ये क्वेश्चन भी है। तो इसमें बोला है by the time we got our tickets, ठीक है, and entered the cinema theatre the show was already begun. तो इसका हिंदी का अगर मीनिंग समझे तो इसमें बोला गया है कि जब हमने टिकट खरीदी और हम आ, सिनेमा हॉल में एंटर हुए तो शो जो था वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका था, यानी कि शो पहले ही स्टार्ट हो चुका था और टिकट लेकर वो बाद में आ, सिनेमा हॉल के अंदर गए। यानी कि दो एक्टिविटी हुई, एक शो का स्टार्ट होना और दूसरा टिकट लेकर अंदर जाना। तो शो क्योंकि पहले ही स्टार्ट हो चुका है तो यहाँ पर क्या आएगा, पहली एक्टिविटी है ये पहले हो चुकी है, तो यहाँ पर आपको हैड और we three का यूज़ करना पड़ेगा। तो we three आपको दिख रहा है बिगन, लेकिन यहाँ पर वाज का यूज़ किया गया है, तो इस वाज को हटाकर हमें क्या लगाना है, हैड। तो अपना ये पूरा करेक्ट हो जाएगा, यानी कि by the time we got our tickets and enter the cinema theatre the show had already begun, यानी कि शो स्टार्ट हो चुका था जब हम टिकट लेकर सिनेमा हॉल के अंदर गए, ठीक है। सो अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। ये क्वेश्चन नंबर तीन भी बिल्कुल उसी पर बेस्ड है, यानी कि जो अभी हमने क्वेश्चन नंबर दो किया बिल्कुल एज it is उसी पर बेस्ड है, बस इसमें क्या है, उसमें पास्ट में दो कार्य किए जा रहे थे, दो एक्टिविटीज़ हो रही थी, और इसमें क्या है फ्यूचर में दो एक्टिविटीज़ हो रही हैं, ठीक। यानी कि अगर फ्यूचर में दो काम किए जा रहे हैं, दो एक्टिविटीज़ हैं, एक्टिविटी वन और एक्टिविटी टू, तो फिर जो आपका पहले एक्टिविटी हो चुका है, ठीक है, उसके लिए तो आप will have और थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं, will have third form यानी कि we three, और जो आपकी एक्टिविटी बाद में हुई है, यानी कि ये थी अपनी एक्टिविटी वन और ये थी अपनी एक्टिविटी दो, यानी कि जो काम बाद में हुआ है उसके लिए हम सिंपल यूज़ करते हैं किसका, सिंपल प्रेजेंट टेंस का, सिंपल प्रेजेंट टेंस, ठीक है। तो जो बाद में एक्टिविटी हुई है उसमें सिंपल प्रेजेंट का, और जो पहले एक्टिविटी हुई है उसमें will have third form लगा देंगे। तो इसको पढ़ते हैं ज़रा। इसमें बोला गया है by the time we will get our tickets and enter the cinema theatre the show will have already begun. तो इसमें देखिए ये तो ठीक है कि जो शो था वो शुरू हो चुका था, या फिर आप कह सकते हैं क्योंकि फ्यूचर में चल रहा है तो शो शुरू हो जाएगा जब तक हम टिकट लेकर और सिनेमा के अंदर एंटर करेंगे। तो यानी कि शो शुरू हो जाएगा, यानी कि ये क्या है, एक्टिविटी पहले से हो चुकी है, है ना, फ्यूचर में ये पहले ही हो जाएगी और उसके बाद हम टिकट लेकर एंटर करेंगे। तो एक्टिविटी दो क्या है अपनी, टिकट लेकर एंटर करना, और ये एक्टिविटी वन है। तो एक्टिविटी वन में तो ठीक है, will have और थर्ड फॉर्म लगाई हुई है, तो यहाँ पर तो एरर नहीं है। एरर कहाँ पर है, अपने बी पार्ट में। तो ये जो विल लगाया है ना, तो विल लगाकर हमने इसको फ्यूचर का टेंस बना दिया, जबकि हमें कौन सा रखना था इसको, सिंपल प्रेजेंट का टेंस। तो by the time we will, will को हटा देना है यहाँ से, ठीक है, यानी कि विल को क्या करना है, रिमूव करना है। विल को हटाकर सिंपल यही रखना है कि by the time we get our tickets and enter the cinema theatre the show will have already begun. तो विल को यहाँ से हटाकर सिंपल आप इसको प्रेजेंट टेंस में रहने दीजिए। तो I hope आपको ये दूसरा वाला रूल और तीसरा वाला रूल अच्छे से समझ आ गया होगा। इन दोनों में काफ़ी कन्फ्यूजन रहती है। तो फ्यूचर में होगा तो जो सेकंड एक्टिविटी हो रही है उसके साथ सिंपल प्रेजेंट आएगा, फर्स्ट एक्टिविटी के साथ will have third form. और अगर पास्ट में बात की जा रही है तो जो पहला एक्शन है वो हैड we three के साथ, और जो दूसरा एक्शन बाद में हो उसका सिंपल पास्ट में आप उसका यूज़ करते हैं। तो ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, और ये रूल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से डायरेक्टली आपको क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो मैं चलता हूँ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो क्वेश्चन नंबर चार में हमसे पूछा गया है, ये सेंटेंस दिया है, I have pass the exam two years ago. तो देखिए बहुत ही आसान सा है, देखकर इसमें कोई भी एरर पहचान सकता है। यहाँ पर ऑलरेडी इन्होंने बोल दिया है कि टू इयर्स अगो, यानी कि दो साल पहले की बात की जा रही है। I have pass the examination two years ago, ठीक है, यानी कि पास्ट की बात हो रही है कि मैं दो साल पहले ही एग्ज़ाम पास कर चुका हूँ। तो जब पास्ट की बात की जा रही है तो यहाँ पर हैव का क्या काम है ना, हैव तो अपने को प्रेजेंट में यूज़ होता है, ठीक है, प्रेजेंट में हम यूज़ करते हैं किसका, हैव या हैज़ का, हैज़ या फिर हैव का तो प्रेजेंट में यूज़ होता है। तो जब ये सेंटेंस ही पास्ट टेंस का है, टू इयर्स अगो की बात की गई है, दो साल पहले की बात की गई है, तो इसमें हैव का तो कोई काम ही नहीं है। तो यहाँ से क्या करो, हैव को आप रिमूव कर दो। सिंपल सेंटेंस क्या बन जाएगा, I pass the exam, the I pass the examination two years ago. तो हैव को यहाँ से रिमूव करना है, यानी कि जो एरर है वो है आपका पार्ट नंबर ए में, ठीक है, ए में क्या है, एरर है। तो हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
इसमें हमसे बोला गया है the teacher has took the responsibility, the teacher has took the responsibility. Again अगर आपने थोड़ी भी इंग्लिश पढ़ रखी है, थोड़े भी TENSE की आपको समझ है, तो आप देख के ही आंसर बता दोगे इसमें कहाँ पर एरर है। अगर आपने प्रेजेंट परफेक्ट TENSE पढ़े हैं, प्रेजेंट परफेक्ट, ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट, ये पास्ट परफेक्ट भी पढ़े हो, तो आपको पता है कि उसमें क्या होता है आपका हैज़, have, या फिर अगर आपका पास्ट है तो हैड। इन तीनों के साथ हमेशा किसका यूज़ किया जाता है, हमेशा we three का यूज़ किया जाता है, यानी कि थर्ड फॉर्म का यूज़ किया जाता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म का, चाहे हैज़ हो, चाहे हैव हो, चाहे हैड हो। तो यहाँ पर देखिए हैज़ तो दिया हुआ है, लेकिन टेक की यहाँ पर दूसरी यानी कि सेकंड फॉर्म दी है। टेक की थर्ड फॉर्म क्या होती है भाई, ये होता है ना take, then took, then taken. तो थर्ड फॉर्म तो टेकन होती है, और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर है टुक। तो इस टुक को हमें रिप्लेस करना है किससे, टेकन से। तो इसमें एरर कौन से पार्ट में है अपना, ऑप्शन नंबर बी में। तो बी में इसमें क्या है, एरर है, और द-, जो करेक्ट सेंटेंस होगा वो हो जाएगा the teacher has taken the responsibility. तो टुक को हटाकर टेकन कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे बोला गया है this TV serial is going on for three years. तो देखिए जब कभी भी इसमें आपको यहाँ से दिख रहा है फोर, फोर लिखा हुआ दिख गया, जब कभी भी आपको सिंस फोर दिख जाए ना तो समझ जाना वहाँ पर कौन सा TENSE का यूज़ किया जा रहा है, वहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस या पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का यूज़, अ, किया जा रहा है। तो यहाँ पर क्योंकि हमें फोर दिख गया और टाइम पीरियड भी दिख गया, तीन साल बोला गया इसमें, फोर थ्री इयर्स, इसका मतलब है कि यहाँ पर डेफिनेटली क्या आएगा, या तो पा ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट TENSE होगा या फिर, अ, आपका क्या आएगा यहाँ पर, सॉरी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस होगा या फिर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस होगा। तो क्योंकि देखिए यहाँ पर दिया है this TV serial is going on for three years, तो हमें क्या करना है, इस इज़ को हटा देना है यहाँ से। इज़ को हटाकर हमें क्या करना है, क्योंकि ये अभी भी चल रहा है सीरियल, तो प्रेजेंट की बात की जा रही है या, और सीरियल क्या है, एक सिंगल, अ, सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसका मतलब यहाँ पर आ जाएगा हैज़। तो हमें क्या करना है, इस इज़ की जगह पर यहाँ पर हैज़ आ जाएगा, this TV serial has been और लगा देना है, ठीक है, क्योंकि क्या है ये प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है, तो इसका रूल आपको पता ही होगा प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का कि हैज़ बीन, have been या हैड बीन, अ, लगाया जाता है अगर पास्ट फॉर्म हो तो हैड बीन, वरना प्रेजेंट में हैज़ बीन, have been. तो this TV serial has been going on for three years, ठीक है, तो इज़ की जगह पर आपको हैज़ बीन लगाना है। अगर यहाँ पर टीवी सीरियल की जगह कोई प्लूरल सब्जेक्ट होता तो आप इसको have been कर देते, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप अच्छे से नोट कर लेना। Just, just a wait a minute. क्या नहीं अभी बता Okay, sorry for interruption. Okay, so हम आ चुके हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। सो इसमें देखिए हमसे बोला गया है, ओके, सो इसमें बोला गया है since the trip home was expensive I did not went home during holidays. तो हिंदी में अगर इसका मीनिंग समझे तो इसमें बोला गया है क्योंकि जो घर की ट्रिप थी, यानी कि ट्रिप थी होम के लिए, घर जाने की जो अपनी ट्रिप थी वो काफ़ी ज़्यादा महंगी थी, जिसकी वजह से मैं हॉलीडेज़ में अपने घर नहीं जा सका। तो यहाँ पर भी एक काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रूल है, आपको जहाँ पर भी डिड दिख जाए, ठीक है, अच्छे से नोट कर सकते हैं आप इसको, जहाँ पर भी आपको डिड लिखा हुआ दिख जाए तो उसके साथ हमेशा आपको we one का यूज़ करना होता है, ठीक है, did plus में we one. तो यहाँ पर क्या है, देखिए डिड दिख गया, did not, और यहाँ पर क्या है we to का यूज़ किया गया है, वेंट का यूज़। तो जहाँ कहीं भी आपको डिड दिख जाए तो वहाँ पर एरर भी इसी फॉर्म में देते हैं कि वो we one की जगह we to या we three दे देते हैं। तो ये वेंट क्या है, वेंट तो गो की सेकंड फॉर्म है, गो वेंट गो ना आपने पढ़ा होगा। तो इस वेंट को रिप्लेस करके हमें यहाँ पर क्या लिख देना है, गो, ठीक है। तो ये हो जाएगा since the trip home was expensive I did not go home. तो डिड जहाँ पर भी आपको दिख जाए ना, वहाँ पर आप बिल्कुल आंख बंद करके we one देखिए, अगर we one नहीं है तो वहीं पर ही क्या है आपका एरर है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट रूल है। सो क्वेश्चन नंबर एट में हमसे बोला गया है by this time next year Ramesh will take his degree, यानी कि ओके ओके सो इसमें बोला गया है by this time next year Ramesh will take his degree. इसका हिंदी में मीनिंग समझे तो नेक्स्ट टाइम यानी कि by this time next year यानी कि इस समय अगले साल में रमेश अपनी डिग्री ले चुका होगा, यानी कि फ्यूचर की बात की जा रही है इस सेंटेंस के अंदर कि इस समय पर अगले साल में रमेश अपनी डिग्री ले चुका होगा। तो जब कभी भी हम फ्यूचर में बात करते हैं किसी एक्टिविटी या किसी कार्य के पूर्ण होने की, फ्यूचर में कोई कार्य क्या हो रहा है, कंप्लीट हो रहा है, कंप्लीट हो रहा है फ्यूचर का कोई भी एक्टिविटी, कोई भी कार्य, तो उसमें हमेशा हम कौन सा फॉर्म यूज़ करते हैं, उसमें आपको पता होगा ये आता है आपका will have प्लस में we three, ठीक है। यानी कि we one की जगह पर यहाँ पर क्या दिया इन्होंने, Ramesh will take his degree, तो विल तो दिया हुआ है तो, और यहाँ पर क्या रख रखा है, ना तो इन्होंने हैव दिया है और ना ही टेक की थर्ड फॉर्म दी है। तो जो करेक्ट आंसर होगा अपना वो हो जाएगा by this time next year Ramesh will have, Ramesh will have taken his degree, ठीक है। तो इसका जो एरर है वो कौन से पार्ट में है, ऑप्शन नंबर बी में, और जो करेक्ट सेंटेंस बनेगा वो इस तरह से बनेगा, by this time next year Ramesh will have taken his degree, यानी कि इस समय तक अगले साल में रमेश अपनी डिग्री ले चुका होगा, ठीक है। हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की ओर। So last night I dream I was a sheikh on the one sixty ninth floor of Burj Khalifa. तो देखिए इसको भी देखकर ही आप बता सकते हैं अगर आप सेंटेंस को ठीक से समझ पा रहे हैं। ये सेंटेंस जो है वो पास्ट फॉर्म का है। क्या बात की जा रही है कि लास्ट नाइट I dream, यानी कि पिछली रात मैंने सपना देखा कि मैं एक शेख हूँ और बुर्ज खलीफा के वन सिक्सटी नाइन्थ फ्लोर पर हूँ। तो इसमें देखिए लास्ट नाइट की बात की जा रही है, यानी कि पास्ट की बात हो रही है, ठीक। तो पास्ट की बात हो रही है तो हमें जो अपनी, अ, वर्ब की फॉर्म होती है वो भी पास्ट वाली लेनी होती है, लेकिन यहाँ पर तो ये क्या है, ड्रीम है, ये तो प्रेजेंट की फॉर्म है वर्ब की। तो इस ड्रीम को या तो आप कर लीजिए ईडी लगा लीजिए इसमें, यानी कि या तो इसको बना लीजिए ड्रीम्ड, या फिर आप इसको ड्रीम्ड कर लीजिए, D R E M T, है ना, ड्रीम्ड कर लीजिए या फिर ड्रीम्ड कर लीजिए। ये जो ड्रीम है यानी कि जो वर्ब की जो प्रेजेंट फॉर्म है इसका यूज़ नहीं होगा क्योंकि ये सेंटेंस पास्ट फॉर्म का है। तो इस ड्रीम की जगह ड्रीम्ड या फिर ड्रीम्ड होगा। तो जो करेक्ट आंसर है, इसमें जो एरर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए में। तो इसको आप ठीक कर सकते हैं, ड्रीम की जगह ड्रीम्ड या फिर ड्रीम्ड आएगा। देन क्वेश्चन नंबर टेंथ में हमसे बोला गया है as soon as the CEO entered the office the union leaders approached him and report the matter to him. तो देखिए अगेन पास्ट फॉर्म में पूरा का पूरा सेंटेंस आपको दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पर वर्ब की फॉर्म है एंटर्ड, है ना, और एंटर्ड क्या है, वर्ब की पास्ट फॉर्म है, ईडी लगा हुआ है। फिर उसके बाद अगली फॉर्म देखिए वर्ब की अप्रोच्ड, अप्रोच्ड में भी ईडी लगा है, ये भी पास्ट की फॉर्म है। अगली वर्ब देखिए, अगली वर्ब है रिपोर्ट। यहाँ पर गलती दिख गई हमें क्योंकि जितनी भी वर्ब आई हैं वो सभी की सभी किसमें है, पास्ट फॉर्म में है, ईडी लगा हुआ है, लेकिन ये वाली वर्ब जो है वो सिंपल प्रेजेंट, अ, की फॉर्म है, यानी कि रिपोर्ट ना होकर इसको होना चाहिए था रिपोर्टेड।
ठीक है, तो रिपोर्टेड इसको करेंगे हम, तब जाकर ये सेंटेंस हमारा करेक्ट होगा। यानी कि as soon as the CEO entered the office the union leaders approached him and reported the matter to him, यानी कि रिपोर्ट की जगह रिपोर्टेड आएगा, तो एरर कौन से पार्ट में है, ऑप्शन नंबर सी में। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, इसमें बोला गया है it is high time we should have done something useful. Again काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रूल है ये। रूल में आपने देखिए जहाँ कहीं भी आपको ये दिख जाए ना, it is it is high time, या फिर आपको सिंपली ये दिख जाए it is it is time, इस तरह से अगर कोई भी सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है तो उसमें हमेशा आपको क्या करना है, जो भी इससे जस्ट बाद वर्ब यूज़ होगी ना, वर्ब वो हमेशा कौन सी होगी, we to की, यानी कि सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब का यूज़ किया जाएगा, यानी कि पास्ट फॉर्म का यूज़ किया जाएगा वर्ब का। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इट इज़ टाइम दिख गया लिखा हुआ, तो इट इज़ टाइम के बाद वर्ब कहाँ पर आ रही है, यहाँ पर वी शुड हैव डन, तो डन दिख रही है यहाँ पर वर्ब, तो हमें इस डन को क्या करना होगा, डिड, और डिड के साथ ये शुड हैव लगाने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि करेक्ट सेंटेंस क्या होगा, it is time we did something useful, यानी कि शुड हैव को आपको हटाकर और डन को क्या कर देना है, डिड. ठीक है, तो डन की जगह डिड करना है और शुड हैव को हटा देना है, यानी कि इसमें एरर कौन से पार्ट में था, ऑप्शन नंबर बी में। काफ़ी इंपॉर्टेंट रूल है, आप इसको लिख कर रख सकते हैं ना, SSC में या आपका जो भी DSEU का एग्ज़ाम है या ईएसआई बैंकिंग, किसी में भी ये पूछा जा सकता है ना, काफ़ी बार पूछा भी गया है। सो हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की ओर। इसमें बोला गया है perhaps you do not know I am owning a farm house besides two bungalows, यानी कि इसका हिंदी मीनिंग समझें तो इसमें बोला गया है परहैप्स मतलब शायद, यू डू नॉट नो शायद तुम्हें नहीं पता कि मैं एक फार्म हाउस के अलावा दो बंगले भी मतलब मेरे पास हैं, यानी कि मैं दो बंगलों के अलावा मेरे पास एक फार्म हाउस भी है, ये बोला गया है इसका मीनिंग जो है। सो, इसमें देखिए जब कभी भी आपके सामने यहाँ पर दिया perhaps you do not know, तो इसमें तो कोई गलती नहीं दिख रही, गलती है अपनी यहाँ पर I am owning, ये ओनिंग जो है ना ये गलत वर्ड है, ओनिंग कोई वर्ड नहीं है, बल्कि इसकी जगह पर क्या यूज़ किया जाता है, या तो यूज़ होता है आउन या फिर यूज़ होता है आउंस। ठीक है, यानी आउंस का मतलब होता है पजेशन, अपने पास कुछ रखना, कुछ अधिकार होना, ठीक है, आधिपत्य होना किसी चीज़ पर। तो क्योंकि यहाँ पर आई लगा हुआ है तो आई तो एक प्लूरल सब्जेक्ट की तरह हम यूज़ करते हैं तो आई के साथ हम क्या लगाएंगे, आउन, यानी कि प्लूरल वर्ब का यूज़ होगा। अगर आई की जगह यहाँ पर ही, शी या कुछ भी कोई भी नाम होता तो ये आउन की जगह आउन्स हो जाता, ठीक है। सो करेक्ट आंसर क्या होगा अपना, perhaps you do not know I own a farm house besides two bungalows, यानी कि इसमें जो एरर वाला पार्ट है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बी में एरर है। एम को हटा देना है, I am M हटाकर सिंपल ओनिंग को आउन में कन्वर्ट कर देना है, ठीक है। Okay, so question number thirteen में बोला गया है she did not prepare her breakfast yet. तो देखिए अगेन यहाँ पर देख के ही आप बता सकते हैं, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट और काफ़ी ईजी रूल आप कह सकते हैं। जहाँ कहीं भी आपको येट लिखा हुआ दिख जाए तो बहुत ज़्यादा हाई चांसेस होते हैं कि वहाँ पर हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का ही यूज़ किया गया है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ठीक है। तो जहाँ कहीं भी आपको येट लिखा हुआ दिख जाए तो फटाफट आप देख लीजिए क्या प्रेजेंट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब भी वहाँ पर यूज़ की गई है या फिर नहीं की गई। तो यहाँ पर मुझे क्योंकि येट दिख गया तो मैंने हेल्पिंग वर्ब देखी और मुझे यहाँ पर मिल रही है डिड, तो डिड तो यूज़ नहीं होगा क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट में डिड का यूज़ तो होता नहीं है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, क्योंकि शी लिखा हुआ है तो शी क्या है, एक सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो शी के साथ हम लगाएंगे क्या, हैज़ का यूज़ करेंगे। तो सिंपल क्या हो जाएगा ये, she has not prepare, तो प्रिपेयर को भी क्या करना पड़ेगा, प्रिपेयर्ड करना पड़ेगा, क्योंकि हैज़ have के साथ we three का यूज़ किया जाता है थर्ड फॉर्म की वर्ब का। तो डिड की जगह आ जाएगा हैज़, प्रिपेयर की जगह आ जाएगा प्रिपेयर्ड। तो करेक्ट सेंटेंस होगा she has not prepared her breakfast yet. तो जहाँ भी येट दिख जाए तो हमेशा जाना आप प्रेजेंट परफेक्ट पर और हेल्पिंग वर्ब देख लेना, वहीं पर कुछ ना कुछ गलती होगी, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए अपना आंसर हो जाएगा जिसमें एरर था। सो आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है ये, और इसमें बोला गया है my uncle has left for Bombay last Saturday. तो देखिए लास्ट सैटरडे की बात की गई है, लास्ट सैटरडे, लास्ट सैटरडे का मतलब है पास्ट की बात की जा रही है, ठीक है। और पास्ट की बात की जा रही है तो यहाँ पर हैज़ का क्या काम भाई, हैज़ तो एक प्रेजेंट की आपको हेल्पिंग वर्ब दिखेगी, ये तो हेल्पिंग वर्ब है किसकी, प्रेजेंट फॉर्म की, यानी कि प्रेजेंट टेंस की। और जबकि ये सेंटेंस तो लास्ट सैटरडे के बारे में बात कर रहा है, यानी कि पास्ट के बारे में बात कर रहा है, तो पास्ट के सेंटेंस में हैज़ का तो कोई काम आएगा ही नहीं। तो हमें क्या करना है, इस हैज़ को रिमूव कर देना है, अपना सेंटेंस जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा, यानी कि my uncle left for Bombay last Saturday, यानी कि हैज़ को हमें रिमूव करना है। जो एरर था वो ऑप्शन नंबर बी में था, हैज़ यहाँ पर नहीं आएगा।
सो I hope आपने ये वीडियो काफ़ी एंजॉय किया होगा और जितने भी मैंने रूल्स बताए वो आपने नोट कर लिए होंगे, क्योंकि यही वो रूल्स हैं जहाँ से TENSE से रिलेटेड जो भी एरर बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल्स थे ये TENSE पर बेस्ड। तो नेक्स्ट वीडियो जो आएगी इंग्लिश से रिलेटेड वो अपनी नेक्स्ट टॉपिक पर होगी, नाउन प्रोनाउन या जो भी देखता हूँ मैं जिस पर एडजेक्टिव हो सकते हैं, तो जो भी होगी वो नेक्स्ट वीडियो में आपको पता चल जाएगा। उस पर ही एरर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल्स होंगे उस टॉपिक से रिलेटेड उनको इसी एरर बेस्ड क्वेश्चन के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है कि मैंने DSEU लिखा है तो सिर्फ DSEU के लिए। अगर आप SSC या कोई भी अदर एग्ज़ाम की तैयार कर रहे हैं, बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें भी ये उतना ही हेल्पफुल होगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो वो आप telegram से डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। So thank you so much for watching this video.